मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग UFSTOCK में आप अपना एक new account कैसे open कर सकते हैं और मैं आप लोग को इस वीडियो में UFSTOCK में आप लोग को में आप एकाउंट बना कर दिखाऊंगा और एकदम में आप लोग को यहाँ पर step by step आप लोग को मैं आप पर process बताऊंगा upstock में तो अगर आप लोग को भी account आप लोग को यहाँ पर open करना है तो आप लोग इस video को complete देखे क्योंकि आप लोग को यहाँ पर complete जानकारी मिलेगा तो आप लोग को मेरे video को नीचे में upstock का link मिलेगा तो आप लोग जैसे उस link पर tap करेंगे आप लोग आजाएं कुछ इस परकार के interface पर simple आप लोग को यहाँ पर application को download कर लेना है और download करके जो आप लोग यहाँ पर पहली बर open करेंगे तो आप लोग के सामने upstock का कुछ इस परकार से interface यहाँ पर देखने को मिलेगा तो simple आप लोग को यहाँ पर एक option देखने को मिलेगा create a new account, simple आप लोग को इस पर tap करेंगे, तो आप लोग के सामने कुछ इस पर card के अंडर फेस आएगा, तो simple आप लोग को यहाँ पर upstock में account उपन करने के लिए, यहाँ पर आप लोग को अपना mobile number डालना है, जैसा कि मैंने अपने mobile number को डाला, simple आप लोग को यहाँ पर sign up which mobile number पर tap करेंगे, आप लोग के सामने कुछ इस पर card के अंडर फेस आएगा, simple आप लोग के नमबर पर OTP आएगा, आप लोग यहाँ पर OTP को डालेंगे, और यहाँ पर आप लोग continue वाले option पर tap करेंगे, OTP को डाला और मैंने यहाँ पर continue वाले option पर tap किया, तो आप लोग के यहाँ पर कुछ इस पर card के अंडर फेस आएगा, simple आप लोग के यहाँ पर 6 pin का, आप लोग के यहाँ पर आपको यहाँ पर pin करना हो, pin डालना होगा, तो चले, मैं यहाँ पर 6 number का मैं pin को डाल देता हूँ, simply आप लोग यहाँ पर continue करेंगे, अब आप लोग को यहाँ पर आपना email id को डाल दिते हैं, जिससे कि मैंने अपना email id को डाल दिया, simple आप लोग यहाँ पर update वाले option पर tap करेंगे, अब आप लोग यहाँ पर email ID पर एक OTP आएगा सिंपल आप लोग यहाँ पर get OTP पर टैप करेंगे और आप लोग यहाँ पर नीचे में अपना email मतलब OTP को डालना है और आप लोग यहाँ पर continue वाले option पर टैप करना है को डाला और मैंने यहाँ पर continue किया तो आप लोग के सामने कुछ इस पर कार के इंटरफेस हैगा अब आप लोग को यहाँ पर pain card और आप लोग को यहाँ पर अधार card को आप लोग को यहाँ पर डालना होगा तो सिंपल आप लोग यहाँ पर अधार card और pain card को अपने पास रख लेंगे और आप लोग यहाँ पर continue वाले option पर tap करेंगे जैसे मैं जींटे गरेंगे जीसे ताप करता हूँ simple आप लोग यहाँ पर अपना place number डालना है और आप लोग को यहाँ बैटा पहर डालना है तो चले मैं यहाँ इन दोनों को fill कर लेता हूँ आप लोग को यहाँ पे next वाल या उप्शिन पर tap करेंगे आप लोग के सामने यहाँ पे कुछ कार्ड के एंटरफेस हैगा आप लोग को यहाँ पर अपना male, female आप लोग यहाँ पर single है याप लोग यहाँ पर married हो आप लोग यहाँ चूच कर लेंगे आप लोग को यहाँ पे annual income कितना है आप लोग यहाँ पे जितना भी होगा वह आप लोग डाल देंगे आप लोग यहाँ पे before से 1 लाग या 1 लाग से 5 लाग फिर आप लोग यहाँ पे 5 लाग से 10 लाग फिर आप लोग अपना यहाँ पे experience share करेंगे कि आप लोग कितना experience है अगर आप लोग कियाँ पे zero experience है और आप लोग यहाँ पे new account open कर रहे हैं तो आप लोग यहाँ पे less than one years पर tap करेंगे फिर आप लोग को यहाँ पे अपना पेन कार्ड में जो आपका father name है आप लोग यहाँ पे अपना father name को डालेंगे फिर आप लोग यहाँ पे option को choose करेंगे फिर आप लोग यहाँ पे आपको policy ds में आप लोग no करेंगे और यहाँ पे आप लोग इसके नीचे आप लोग यहाँ पे s करेंगे इन सभी को fill करने के बाद आप लोग यहाँ पर simply continue वाले option पर tap करेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर सारा चीज को मैंने यहाँ पर fill कर दिया है उसके बाद आप लोग को यहाँ पर नीचे में I accept करेंगे और आप लोग यहाँ पर simply continue वाले option पर tap करेंगे जैसे ही आप लोग यहाँ पे continue वाले option पे tap करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस परकार के interface आएगा और मैं आप लोग को बता दू कि यहाँ पे लिखा रहा है कि कभी कभी आप लोग को यहाँ पे एकाउंट ओपनिंग का चार्ज नहीं लग रहा है तो अभी फिलाल यहाँ पे account opening का चार्ज यहाँ पे बिलकुल 0 है अभी यहाँ पे 1 रुपे यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग का चार्ज नहीं लग रहा है और उसके बाद simply आप लोग यहाँ पे I want a stock for a आप लोग 0 के option पे tap करेंगे उसके बाद मेरा यहाँ पे कुछ loading ले रहा है अब आप लोग यहाँ पे अपना digital signature करना होगा और उसके simply आप लोग यहाँ पे continue वाले option पे tap करेंगे जैसा कि मैंने आप अपना signature यहाँ पे कर दिया simple आप लोग यहाँ पे continue वाले option पे tap करेंगे और यहाँ पे फिर से आप लोग को यहाँ पे कुछ specard का loading लेगा loading लेने के बाद यहाँ पे आपको कुछ specard से interface देखने को मिलेगा डीजी लोकर से आप लोग को यहाँ पे verify करना होगा तो आप लोग को यहाँ पे simply continue नहों के connect नहों के option पे tap करेंगे फिर आप लोग यहाँ पे process करेंगे और उसके बद यहाँ पे आपफे अपलोग को DG Locker से आपलोग को अपना यहाँ पे आधार कार्ट को verify करना होगा अब आप लोग को यहाँ पे अपना आधार नमबर डालना होगा उसके बद आपलोग यहाँ पे नेक्स्ट वाली और ओफ्शन पे tap करेंगे जैसा कि मैंने यहापना अधार कार को डाल दिया है मैं अधार नंबर को फिर आप लोग यहाँ पर next वाले option पर tap करेंगे उसके वर आप लोग कहाँ जो भी आपका यहाँ अधार नंबर में आप लोग कहाँ पर mobile नंबर लिंक होगा उस नंबर पर आप लोग का OTP आएगा simply आप लोग यहाँ पर OTP को आप लोग यहाँ पर डाल देंगे मैंने यहाँ पर अपना OTP को फिल कर दिया simply आप लोग यहाँ पर continue वाले option पर tap करेंगे अब आप लोग को यहाँ पर simply allow वाले option पर tap करेंगे यहां पर डीजी लोकल से वीरिफाय हो चुका है अब आप लोग को यहां पर अपना एक सेल्फी आप लोग करना होगा तो चले वह अपना एक सेल्फी को अपलोड कर देता हूं मैंने यहां पर अपना सेलफी को मैंने यहां पर डाल दिया simply आप लोग यहां पर continue करेंगे या नहीं तो आप लोग चाहे तो फिर से photo ले सकते हैं तो चले मैं आप अपना continue वाले option पर tap करता हूँ अब आप लोग को यहां पर अपना account number को डालना होगा यानि आप लोग को यहां पर अपना bank account को डालना होगा तो आप लोग को यहां पर अपना account holder name आप लोग को यहां पर IFC code फिर आप लोग को यहां पर bank account number फिर आप लोग को यहां पर re-enter bank account number और आप लोग को यहां पर saving या current account है आप लोग को ओ चूच करना होगा तो चले मैं आप अपना bank detail को fill कर लेता हूँ जिसा कि मैंने आप अपना bank detail को fill कर लिया अब आप लोग को यहाँ पर simply continue ओले option पर tap करेंगे और यहाँ पर आप लोग के सामने कुछ इस परकार के interface है का simply आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं sign up आपको for free simply आप लोग इस पर tap करेंगे और आप लोग यहाँ पर continue ओले option पर tap करेंगे क्योंकि मुझे यहाँ पर account opening का charge नहीं लग रहा है तो आप लोग यहाँ पर simply continue ओले option पर tap करेंगे और यहाँ पर आप लोग के सामने कुछ इस परकार के interface है का simply आप लोग यहाँ पर activate the segment और यहाँ पर no i later तो आप लोग यहाँ पर चाहे तो s या no कर सकते हैं आप लोग इसे चाहे तो बाद में भी change कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है तो मैं यहाँ पर no ओले option पर रहने ता हूं simply आप लोग यहाँ पर continue ओले option पर tap करेंगे और यहाँ पर आप लोग का कुछ इस परकार से आ चुका है option अब आप लोग को यहाँ पर simply I do it later के option पर tap करना है simple आप लोग को यहाँ पर e-sign करना होगा आप लोग को यहाँ पर आधार OTP से आप लोग के आप लोग को यहाँ पर e-sign करना होगा आप लोग को नीचे option दिख रहा होगा, आपको sign up now, simple आप लोग इस पर tap करेंगे, और आप लोग के सामने कुछ इस पर card का, आपको यहाँ पर nsdl का, आप लोग को यहाँ पर website देखने को मिलेगा, simple आप लोग यहाँ पर अधा नमबर को डालेंगे, और आप लोग यहाँ आप लोग यहाँ पर send OTP पर tap करेंगे, जैसा है कि मैंने अपना अधाः नमबर डाल दिया और मैंने अपना चेक बॉक्स में टीक किया, simply आप लोग यहाँ पर send OTP पर tap करेंगे, आप लोग के नमबर पर OTP भेजा गिया, आप लोग यहाँ पर simply अपना OTP को डाल देना है, जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना OTP को डाल दिया आप लोग यहाँ पर verify OTP पर tap करेंगे और आप लोग यहाँ पर कुछ इस परकार से verify लेगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं e-sign यहाँ पर successful हो चुका है और मेरा यहाँ पर दिखे e-sign यहाँ पर complete हो चुका है और यहाँ पर मेरा e-sign होने के बाद अब आप लोग यहाँ पर application submit होगा और उसके बाद आप लोग के यहाँ पर demate account आप लोग के बनकर तयार हो जाएगा जब आप लोग के याँ पर इस तोटल फरोसेस कंपलीट हो जाएगा उसके लगोश कि अभी ऐस दिमेट एकाउट बनकर तयार हो जाएगा तो चलिए आप मैं आप तीन दिन का वेट में कर लेता हूं यहां पर आज से 10 घंटे के बाद आप लोग को यहां पर इमेल में आएगा Congratulations your upstock account is now active यहां पर मेरा upstock का account बनकर तयार हो चुका है और यहां पर आप लोग को यूजर नेम और आप लोग को यहां पर login पासफ़र्ट आप लोग को दिये दिये जाएगा तो simple आप लोग को यहां पर अपना यूजर नेम और पासफ़र्ट को आप लोग को यहां पर कोपी कर लेना है उसके बाद simple आप लोग को आना है upstock में और आप लोग को यहां पर अपना account को login कर लेना है simple आप लोगिन वाले उप्षन पे जाएंगे आप लोग यहाँ पे यूजर नेम डालेंगे और आप लोग यहाँ पे अपना पासवर्ट डालेंगे तो चले मैं आप अपना यूजर नेम और पासवर्ट को डाल देता हूँ जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना user name और password को डाल दिया simple आप लोग यहाँ पर login वाले option पर tap करेंगे और आप लोग को यहाँ पर अपना date of worth का आप लोग को यहाँ पर year को choose करना है तो मैं यहाँ पर simply अपना year को choose करता हूँ और यहाँ पर अब आप लोग का change password आएगा तो आप लोग को यहाँ पर सबसे पहले अपना password को change करना है आप लोग को यहाँ पर अपना old वाला password डालना है आप लोग को यह new password डालना है फिर आप लोग को यहाँ पर फिर से new password डालेंगे और आप लोग यहाँ पर submit करेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना passport को डाल दिया है simple आप लोग यहाँ पर submit वारे option पर tap कर आप लोग को यहाँ पर नीचे में सारे option मिलेंगे अब मैं आप लोग को इस वीडियो में मैं आप लोग को और एक दो वीडियो में आप लोग के लिए लेकर आऊंगा जिसमें कि मैं आप लोग को अप स्टोक में आप लोग को यहां पे कैसे अप स्टोक को आप लोग को बाई करना है, सेल करना है इसमें आप लोग को कैसे अपना फंड एरेज करना है आप लोग को इसमें अपना deposit कैसे करना है इसमें आप लोग को share को कैसे buy sale करना है इन सभी के बारे में पूरी जानकरी बताऊंगा और इसमें आप लोग को upstock में आप लोग refer करके भी अच्छा खासा amount की earning कर सकते है यहाँ पर आप लोग को मिलेगा refer and earn आप लोग यहाँ पर refer आप लोग यहाँ पर 500 पर 800 पर 1000 रुपे तक की आप लोग यहाँ पर income कर सकते हैं इसके लिए आप लोग यहां पर upstock में अपना account जरूर बनाए तो आप लोग को यहां पर समझ में आ चुका होगा कि आप लोग upstock में आप अपना खुद का account कैसे बनाएंगे